हेलो एवरीवन, मैं Shivam Dwivedi उपस्थित हूँ एक बार फिर आप लोगों के सामने एक नई क्लास के साथ। आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं थ्री बी एक्सरसाइज के पहले, दूसरे और तीसरे क्वेश्चन के बारे में। इस क्लास के बाद अगली क्लास में हम बात करेंगे विलोपन विधि की, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। आज की इस क्लास में हम इन तीन क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अपलोड होते ही तुरंत वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए हम अपने क्वेश्चन को बताना शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है समीकरण seven x plus two y is equal to twenty two, सात एक्स प्लस दो वाई बराबर बाईस में यदि y बराबर एक बटे दो हो तो x का मान ज्ञात कीजिए। यह क्वेश्चन आप स्वयं देख रहे हैं कि 2014 में पूछा गया है। यह क्वेश्चन आपको परीक्षा में मात्र एक नंबर का ही मिलेगा। ये तीनों क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं और जो कि तीन बार पूछे जा चुके हैं, आप स्वयं देख रहे हैं। चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन को अपनी कॉपी पे लिख लेते हैं, जो कि पहले से लिखा हुआ है। तो अभी आपको यह क्वेश्चन बहुत ही आराम से करना है। देखिए क्या लिखा हुआ है, हमें एक समीकरण लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, seven x plus two y equal to twenty two. यह समीकरण हमें लिखा हुआ मिला है। इस समीकरण में कह रहा है मैं यदि y बराबर एक बटे दो हो, यानी कि जहां जहां पे y लिखा है वहां वहां हमें एक बटा दो रखना है। इससे आसान क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। तो हम लोग लिखेंगे y बराबर एक बटा दो रखने पर, जहां जहां पे y है वहां वहां पे कितना रखना है, एक बटा दो। अब समझ लीजिए ऐसे लिख दिया गया। उसके बाद ये लिखा है सेवन एक्स, तो सेवन एक्स लिख दिया जाएगा, प्लस ये टू लिखा हुआ है, टू लिख दिया जाएगा। Y का मान कितना है, एक बटा दो, तो हम यहाँ पे y की जगह पे कितना लिख देंगे, एक बटा दो। देखिए ये गुणे का चिन्ह कहाँ से आ गया, दो और y के बीच में कौन सा चिन्ह होता है, एक चर और एक अचर। ये चर है, ये अचर है, इन दोनों के बीच में हमेशा कौन सा चिन्ह रहेगा, गुणे का चिन्ह रहेगा। तो यहाँ पे गुणे का चिन्ह हो गया। उसके बाद इधर क्या लिखा हुआ, बाईस लिखा हुआ। देखिए दो को एक से गुणा करेंगे, दो एक कम दो, और दो से काट देंगे, यानी ये कट रहा है, दो से दो कट गया, क्या बचेगा यहाँ पे एक। तो हम लोग हम लोग लिख लेंगे seven x plus one is equal to twenty two, ये लिख लिया जाएगा। अब आप देख रहे हैं कि ये हमारा चर वाला पद है और ये अचर वाला, तो अचर वाले एक तरफ, बाकी सब एक तरफ लिखे जाते हैं। तो ये सेवन एक्स ऐसे लिख लिया जाएगा। एक यहाँ पे जोड़ा जा रहा है तो उधर जाके घटा दिया जाएगा, तो बाईस में से एक उधर जाके माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा, इक्कीस बचेगा। उसके बाद इधर कितना लिखा हुआ है, सेवन एक्स है। बहुत आसान क्वेश्चन। इसके बाद देख रहे हैं आप सात और एक्स का गुणा कर दिया जा रहा है, तो गुणा कर रहे हैं तो दूसरी तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। इक्कीस बटे कितना हो जाएगा, सात, सात कम सात और सात त्रिक इक्कीस। इस तरीके से आपने देखा कि x का मान कितना प्राप्त हो गया है, तीन। इससे आसान क्वेश्चन शायद ही आपको इस पूरी बुक में मिले।
इसके बाद हम बात करेंगे अपने दूसरे क्वेश्चन की। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। दूसरा क्वेश्चन हमें दिया है कि देखिए इस क्वेश्चन को एक बार फिर से बता दें कि जहां जहां y था वहां वहां एक बटा दो रखना है। उसके बाद दूसरे क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो दूसरा क्वेश्चन लिखा हुआ है कि two x plus three y equal to seven, यहाँ पे देखिए कॉमा लगा हुआ है। उसके बाद y प्लस थ्री बराबर जीरो, ये दो समीकरण दिए गए हैं। इस समीकरण में पहले वाले में दो चर हैं x और y, इसमें केवल एक चर है y। तो ऐसे आपको सिखाने की कोशिश की जा रही है कि कैसे कैसे डिफिकल्टीज आएंगी, कैसे कैसे कठिनाइयां होंगी। ये बहुत आसान था, ये थोड़ा सा उससे टफ बना दिया गया, इसके बाद वाला उससे ज्यादा टफ, और फिर डायरेक्ट आ जाएंगे अपनी विलोपन विधि के बारे में, जो कि हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो चलिए हम दूसरा क्वेश्चन लिख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमें दिया हुआ है two x plus three y is equal to seven तथा कॉमा लगा हुआ था हम उसको तथा लिख देंगे y प्लस थ्री बराबर जीरो, ये हमें दिया हुआ है। हम इसको हल कैसे करेंगे, देखिए जरा ध्यान से। वह वाला समीकरण पहले लिखेंगे जिसमें एक चर है, तो इसमें कितना चर है, एक, तो इसे पहले लिख लीजिए y प्लस तीन बराबर कितना, जीरो। अब यहां से y का मान निकाल लीजिए, कितना y का मान आएगा, तीन उधर लेके जाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का तीन। ये y बराबर हम लोगों ने कितना निकाला, तीन, तो y का मान तो आ गया। लेकिन अभी क्या कह रहा है, हल करने का। देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा था, यहाँ पे लिखा था हल कीजिए। हल का मतलब ये होता है, बहुत ध्यान से सुनिएगा इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि क्वेश्चन आप यहाँ पे सरल लिखा होता तो कुछ और करते। हल लिखा हुआ है तो मतलब इसमें जितने भी अचर हैं उनका किसी ना किसी तरह से मान निकालना है। तो y का मान तो आप निकाल चुके हैं, अब x का मान कैसे निकलेगा, देखिए अब लिख देंगे y बराबर माइनस तीन, समीकरण, समीकरण अब कौन सा समीकरण है, इसको हमने नंबर तो माना नहीं, कोई बात नहीं, आप ऐसे लिख दीजिए two x plus three y is equal to seven में रखने पर, ऐसे आप लिख दीजिए, रखने पर रख दीजिए। अब कैसे करेंगे, देखिए टू एक्स प्लस थ्री, अब देखिए y की जगह पे कितना लिखना है, माइनस तीन, तो कितना लिखना है, माइनस तीन, माइनस है इसलिए ब्रैकेट लगा दिया गया। उसके बाद ऐसे सात, यहां तक तो समझ में आ गया होगा। <clears throat> इसके बाद देखिए <coughs> ये टू और ये हो गया एक्स, टू एक्स, फिर उसके बाद तीन को तीन से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन त्रिको नौ, और प्लस और माइनस माइनस, तो यहाँ पे जो प्लस था वो कैसा बदल गया, माइनस हो गया, माइनस नौ हो गया, बराबर कितना हो गया, सात। इतना तो समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखिए टू एक्स, अब नौ लिखा हुआ है, नौ कैसा है, माइनस का, उधर जाएगा तो कैसा हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, तो कैसा हो जाएगा, सात प्लस नौ। अब सात में नौ जोड़ दीजिए, अब जोड़ना तो सबको आता है, कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। उसके बाद दो एक्स, दो और x गुणा हो रहा है तो नीचे जाएगा, क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। तो सोलह बटे कितना हो जाएगा, दो, दो से इसको काट देंगे तो कितना बचेगा, आठ। इस तरीके से x बराबर कितना मिल गया हमें, आठ मिल गया। इस तरह से हम लोगों ने दूसरा क्वेश्चन भी क्या कर दिया है, हल कर दिया है। देखिए यह तीनों क्वेश्चन तो बहुत ज्यादा आसान है, लेकिन आपको जब चौथा क्वेश्चन करना होगा तो अगली क्लास देखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। उसमें हम आप लोगों को यह बताएंगे कि विलोपन विधि किसे कहते हैं। विलोपन विधि जानना बहुत जरूरी है। हम इस क्लास में भी आपको बता सकते हैं विलोपन विधि, लेकिन अभी बताने का कोई मतलब नहीं बनेगा, इसलिए हम आपको अगली क्लास में ही विलोपन विधि के बारे में बताएंगे और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करेंगे। चलिए हम अपने तीसरे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। मेरा तीसरा क्वेश्चन लिखा है समीकरण, ये समीकरण है और x बराबर दो हो तो y का मान ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है। आप क्या करेंगे, जहां जहां पे x है वहां वहां पे दो रख देंगे और समीकरण को हल कर देंगे। लेकिन कुछ बच्चे इसे भी नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम इसे भी आप लोगों को बताएंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले हमें एक समीकरण दिया हुआ है एक बटे एक्स प्लस पांच बटे वाई। देखने की जरूरत है इसलिए क्योंकि अभी भी कुछ इसमें ऐसा है जो आपको नहीं पता होगा। ये दिया हुआ है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस वाले समीकरण में जहां जहां x है वहां वहां पे दो रख दिया जाए। हम हल में क्या लिखेंगे, लिखेंगे समीकरण, समीकरण one upon x plus five upon y equal to three में x बराबर दो रखने पर, ये हम लोग रखेंगे, रख दीजिए। अब क्या करेंगे, देखिए ध्यान से सुनिएगा। ये वन लिखा है, x की जगह कितना लिखना है दो, उसके बाद प्लस पांच बटे कितना है y बराबर कितना तीन। अब यहां से समस्या हो गई कि अब आखिर क्या किया जाए। अब यहां से आपके पास दो रास्ते हैं, लेकिन अगर आपने वो रास्ता अपनाया कि आपने यहाँ पे लासा ले लिया तो आप क्वेश्चन को कठिन बना देंगे। लासा तो आपको लेना पड़ेगा, लेकिन पहले चर और अचर को अलग कर लिया जाए, उसके बाद इस एक बटे दो को उधर भेज दीजिए। तो प्लस का लिखा है तो कैसा हो जाएगा, माइनस का। तो ये हो गया पांच बटे वाई और तीन लिखा हुआ है और माइनस का एक बटा दो हो जाएगा। अब यहाँ क्या करेंगे, देखिए पांच बटे वाई हो गया। अब तीन के नीचे एक को मानते हुए लासा ले लीजिए। कितना लासा आएगा, एक और दो का दो आएगा, दो एक कम दो, तो दो तीन कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। देखिए ध्यान से लासा ही ले रहे हैं, दो एक कम दो, एक आया, एक का एक से गुणा किया तो इतना हुआ। अब देखिए पांच बटे वाई और यहाँ पांच बटे दो हो जाएगा, तो हम इधर कर देते हैं, क्या लिखेंगे, पांच बटे वाई पाँच बटे वाई बराबर पाँच बटे दो। अब इसमें कैंची गुणा कर दीजिए, इधर इधर गुणा, इधर इधर गुणा। इसका जब इससे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा पांच वाई, और जब इसका इससे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा पांच दूनी दस हो जाएगा। अब देखिए ये वाई हो गया, दस हो गया, पांच को अलग करेंगे तो कहाँ लेके आएंगे, नीचे, पांच कम पांच और पांच दूनी दस। वाई बराबर कितना हो गया है, दो हो गया है। बस यही मेरा आंसर हो जाएगा कि y बराबर कितना मिलेगा हम लोगों को, दो मिलेगा, और x बराबर तो क्वेश्चन में पहले से ही दे रखा था। इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे कितने क्वेश्चन समाप्त कर लिए हैं, तीन। अगली क्लास में आप तुरंत ही विलोपन विधि को पढ़ना शुरू करेंगे, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कभी-कभी परीक्षा में चार नंबर का क्वेश्चन पूछता है कि विलोपन विधि किसे कहते हैं और इस विधि द्वारा हम क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे। चलिए हम आप, आप लोगों को अगली क्लास में मिलते हैं। हाँ, एक बात और, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है और आपको क्लास समझ में आई है तो आप लाइक और कमेंट, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।